आपका स्वागत है और दोस्तों इस टिटोरियल्स के माध्यम से आपको जितने भी टूल्स यूज हुए हैं स्केच में वो टूल्स आपको बताने का कोसिस कर रहा हूं और इसमें आपको बेसिक चीजें कम्पलीट हो जाएगी कि कहां से कैसे डिजाइन क्रियेट करना होता है तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं लेकिन सुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देंगे और उससे आपको हमेशा अपडेट मिलते रहेंगे और वीडियो के लास्ट में अगर आ भी comment हो तो आप comment box में वीडियो जिस वीडियो से related आपको problem है तो उसके comment box में type करेंगे मैं आपको frequently reply देने का process करूंगा तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले मैं यह बता देता हूँ कि अगर आपको कोई image इस तरह के circle में आपको लेना है तो कैसे ले सकते हैं उसके लिए मैं बता देता हूँ तो इसके लिए आपको दोस्तो यहां से एक shape लेना है suppose दैट मैं आपको एक circle shift के साथ यहां पे drag कर दिया और इस shape में यहां से आप देख रहे हैं कि shift ओ से प्रेस करना है आपको अगर सेफ लेना है तो इस में सेफ है आप चाहते हैं कि यह सेफ यहाँ पे आजाए तो यहाँ पे भी आप ला सकते हैं राइट क्लिक कीजिएगा custom tool में जाएंगे और custom tool में जाने के बाद एक यहाँ पे option shape का है यहाँ पे आप डाइरेक्ट ड्रेग करके रख देंगे कहीं पे वे तो यह automatic यहीं से आप यह तूल जो यहाँ से use करना है यह सीधा आप यहाँ से use कर सकते हैं तो अब मैं आपको बता रहा हूं कि यह tools मैं यहाँ से कैसे work करता है यह को बताता हूं तो दोस्तों इस shape में मैं क्या करना हूँ एक image ले रहा हूँ और image अगर लेना है तो सिधा इसमें यह solid color लेने के लिए आप color लेना है तो यहां से ले सकते हैं और अगर gradient लेना है तो यहां से आप ले सकते हैं और ready matte अगर कोई gradient लेना है तो यह कर सकते हैं बनाना है तो इसमें आपकी लिकिए और जो भी कलर आपको पीक करना यहां से मूब कर लें और यहां से जो भी कलर आपको यहां से डार्क देना है ले सकते हैं तो इस तरह से इसमें आपको यूज होगा उसके बाद यहां से आप रेडियस जो है expand और इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं radius को इस तरह से तो इसको rotate भी कर सकते हैं यह use होता है उसके बाद यहां से आप हमेशा ready made भी use कर सकते हैं जो already default बने हुए है इसके बाद Photoshop में यह भी option है अब मैं आपको texture अगर देना है तो यहां से black का देना है तो black कर सकते हैं यहां स white कर सकते हैं आप try करेंगे तो सभी पता चल जाएंगे कि कौन सा tool कैसे use करना है आपको try करना है तो मैं आपको image बता रहा हूं कि कैसे इस तरह से ला सकते हैं तो यह shape लेना है circle में यहां पे click करना है यहां पे choose option है और जो भी photo आपको लाने है यहां से open कर दिया और इस तरह से यह shape आजाएंगे उसके बाद यहां से fit करना है तो आप fit कर सकते हैं अगर stage करना है तो stage कर सकते हैं और tiles करना है तो tiles कितने सारे image है यह यहां पे zoom in zoom out कर सकते हैं उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि यहां से stage करें तो आप stage कर सकते हैं fit कर सकते हैं और fill कर सकते हैं तो fill मे हमेशा आपको total जितना size image का फिल हो जाएंगे तो आपको ये समझ में आगया होगा कि कीज तरह से ये work किया, follow button आपको create करना है, तो कुछ नहीं करना R press करना है, या यहां से जाना है, R press करके यहां से shape लेना है और जो भी color आपको suppose that यही color चाहिए, तो यहां से color कोई भी select कर लिजए या same color चाहिए, तो यहां पर आप click करेंगे, यह pick color है, pick color में आपको select करना है, और select करने के बाद rounded करना, यह जो है, आपको outline नहीं लेना है, अगर outline लेना है, तो आप color में use कर लेंगे, otherwise, यहां से नहीं add करने और shape को rounded करना है, तो यह select किजिए, और radius को जितना चाहिए, आपको उतना radius use करना है, तो इस तरह से यह radius, अगर check करना है, कि किटना है, तो यहां पर double klik करेंगे, आपको radius यहां पर पता चल जाएगा, की कि तना किया हुआ है, तो यह actually यहां से आप टेक्स लिखेंगे और टेक्स लिखने के बाद यहां पर यह कलर यूज़ कर सकते हैं और जैसे यह टेक्स लिखा हुआ है तो यहां पर आप टेक्स को सीधा कोउपी कीजे और यहां पर पेस्ट कीजे और यहां पर अगर साइज यह यह नहीं अस्टाइल चाहिए तो नहीं इस्टाइल कर दिज़े और यहां पर gouvern और फॉंड साइज आपको बड़ा करना है यहां से यह दाने के लिए है और ये character between a space है जो कि आप देख रहे हैं इस तरह से karnin tracking जिसको बोलते हैं और यहां से आपको zero press कर देना है और नहीं लेना है तो उसके बाद यह text जो है आपको यहां से यह आपको shape दे रहा हूं इस तरह से यह shape को अगर मान नहीं कि left में लेना है तो आप Center हो जाएगा और तो में क्या होगा कि यह box जो है यहां से आपको अगर फॉंट सब्सक्राइब करना है तो ऐसे आप कर सकते हैं यहां और जेंटली स्क्रोलिंग या यहां से भी आप बढ़ा कर सकते हैं असे इस तरह से फॉंड साइज आप सेलेक्ट कर सकते हैं अगर सेड़ो आपको चाहिए तो यहां पर आप सटाइब वाल उगर है वह आप सेट कर सकते हैं कि यह था बटन कैसे क्रियेट किया गया था वो मैं बता रहा था अगर मैं आपको यही वाला स्टाइल इसके अंदर पेस्ट करना है तो यहाँ पर अस्टाइल देख करेंगे तो वही साइज ले लेगा देखिए यह है शॉट कट उसका आप सब्सक्राइब यह बटन से और यही कलर इस बटन पर भी चाहिए तो यहां से आपको चाहिए तो यहां से एडिट में जाएंगे यह बहुत ही useful feature है copy style करने का या style copy कर लेगा और इसके अंदर जाकर कि आपको edit में paste style कर देना है तो यह भी आप समझ गया होंगे कि किस तरह से work कर रहा है उसके बाद यह आपको अगर left में लेना है तो सीधा यहां पे click करेंगे left हो जाएगा यहां से right हो जाएगा और यहां से center हो जाएगा font size मैं आपको बता दिया कि यहां से बड़ा चोटा कर सकते है अगर इस icon का size बड़ा करना है तो आप यहां से लॉग करेंगे और लॉक करने के बाद इसको बड़ा छोटा कर सकते हैं और नहीं तो आप select करके Command K प्रेस करेंगे और Command K प्रेस करने पर यहाँ पे 200% करना है तो 200% में यह बड़ा हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे यह icon है आप चाहते हैं कि इसके अंदर यह image लगा हुआ है आप देख रहे हैं कि यह image जो है इतना area में mask किया हुआ है और आप चाह रहे हैं कि यह image कैसे लगता है तो मैं आपको बता देता हूँ एक यहाँ पे delete किया मैंने और एक shape लिया यहाँ से यहाँ तक ऐसे इसके उपर और इसको अगर rounded देना तो आप rounded कर लिजिए यहाँ पे मैंने rounded कर लिया और यहाँ पे जाना है feel के अंदर जाना यहाँ पे और यहाँ से choose image करना है और जो भी image आपको select करना है आप सीधा image को select करके use कर सकते हैं जैसे कि आपको मैं यह open किया और यह देखे इस तरह का use हो गया उसके बाद इसमें अगर आपको shadow देना है तो आप सिधा यहाँ पे shadow पे click किजिए और इसको जितना shadow बढ़ाना है और blood बढ़ाना है space बढ़ाना है आप इस तरह से use कर सकते हैं तो यह है आपका basic चीजे जो मैं आपको बता रहा हूँ lining इस तरह का है यह buttons है यहाँ पे अगर इसकी color change करना है या edit करना है अब मैं आपको बताता हूँ कि कोई layer आप select करते हैं तो ऐसे select हो रहा है song जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे song है और इसके सभी layer को select करना है कभी जबी select नहीं होता है तो उसका trick बता रहाँ यहाँ पे जिस layer में इस folder के अंदर इस folder के अंदर कितने सारे layer हैं उसके select करने के लिए एक trick है folder को आपको select करना है और enter press करना है और उसके बाद tab press करना है यह देखिए और अगर इस लेयर को चेक करना है सौंग के अंदर वो तो सौंग के अंदर था इंटर प्रेस करेंगे और यह चेक कर लेंगे यह देखिए और टैब प्रेस करना है तो हर लेयर को यह कर सकते हैं और उस लेयर को अगर जिसको आपको एडिट करना है वहां से यहा यहां पे भी आप color change कर लेंगे अब यहां पे tap फिर phrase करेंगे और इस तरह से color change कर सकते हैं अगर कोई shape को edit करना है तो जैसे Adobe XD में है इंटर प्रेस करना है और सिधा इसको जैसे drag करना है वैसे कर सकते हैं यह था आपको basic चीजह अब आपको bg color change करना है इसका तो इसका bg color change करना यह artboard पे ही color लगा हुआ है तो इस artboard को यहां से drag दे और drop भी कर सकते हैं तो इसको पकड़ करके आपको drag drop कर सकते हैं और यहां से अगर आप color change करते हैं, जो भी color, यहां पर automatic change हो जाएंगे, यह देखिए, तो इस तरह से यह color change कर सकते हैं, यह आपको बता दिया, यहां पर आपको distribute करना है, आप चाहते हैं कि दो icons आएं, एक इधर है, align नहीं है, तो आपको यह shift के साथ select करना है, shift, shift और shift के line है, suppose that, ऐसे, तो आपको center करना है, center कर लिजे, right करना है, right कर सकते हैं, auto करना है, तो auto में single line का हो जाएगा, लेकिन यह layer देख रहा है, इस तरह का हो जाता है, तो इसके लिए हमेशा text को, एक screens के बीच में रखने के लिए, जैसे padding 28 है, 27, तो यहां पर आपको fix में रखना हो यहां तो ऐसे हो जाएगा, और अगर reset करना है उसको, तो यहां से यह layer को आपको पकड़ना है, catch करना है, और catch करने के बाद, यहां से width इसको कम करना है, यह देखे, यह देखे, यहां से ऐसे भी कम कर सकते हैं, और ऐसे भी कम कर सकते हैं, और नहीं तो इसको पकड़ करके, आप डाइरेक्ट इस नोट्स को यह कर सकते हैं और इसको अगर आपको सेंटर करना है तो आप सेंटर कर सकते हैं और यह उपर में है पूरे लिस्ट आप चाह रहे हैं कि यह जो है से लिस्ट बॉटम में हो तो यहां पर आप बॉटम करेंगे यहां से और इसको सेंटर करेंग सकते हैं और विसमें अगर मालें कि कोई इसके फॉंट में चेंज करना है तो आपको कलर चेंज करना है सब्सक्राइब इस पे यहां पर आपड़ाई फोटो अगर चेंज करने हैं तो यह मास्क लगा हुगा है फॉटो मास्क नहीं भी यूज कर सकते हैं डाइरेक्ट आप चाहते हैं कि ये फोटो मैंने डिलीट किया और इस सेप के अंदर फील कर दिया कलर और यहीं से आप डाइरेक्ट इमेज को सेलेक्ट कर लिजए जहां पे आपका पोटो लगा हुआ है वहां पे आप डाइरेक्ट उस पाथ से उठा सकते हैं तो यह इस तरह का हो जागा और नहीं तो एक और और है जैसे यह इमेज हैं यह इमेज है और मैं यहां पे प्रोफाइल पिक्चर में गया और इस पे मैंने इसको मास्क करना है इस एरिया पे और इसकी साइज मैंने बढ़ा कर दिया और मास्क इसी एरिया के अंदर करना है तो यह सेलेक्ट करेंगे दोनों और सेंटर कर लेंगे और सेंटर करने के बाद यहां से सॉरी कर लिया और इसी इमेज के उपर उसको पेस्ट कर देंगे यहां पर यह देखिए यह इमेज को जैसे ले जाएंगे उसे लिए यह अलाग इमेज है आप देख रहा है इसको मास्क कर सकते हैं तो मास्क करने का सोटकट प्रोसेस मैंने बताया भी है कि यह अगर मास्क नहीं है तो इसका सोटकट तरीका यह है कि यहां पर आपको पेस्ट करना है otherwise suppose that मैं आपको यह बाहर अगर किलिक कर दिया है और इस image को इसे mask करना है तो यह वाला select करना है और यहाँ पे यह button है जो कि आपको control हो और यह मैंने shape हटा दिया और यहाँ पे कोई image का यह shape है और इस shape के बाहर एक image मैंने paste किया है और यह दोनों को select कर लेंगे और यहाँ से mask कर देंगे इससे तो इस तरह दा और image को double click करके यहाँ पे single click में पूरा area drive होगा जबकि आप इस पे जा करके आपको double click करना है फोटो पे या इंटर प्रेस करना है और इसको ऐसे adjust कर लेना है तो यह था अब यहाँ पे इसको color अगर आपको change करना है तो यहाँ से आप image में जाएए यहाँ से color change कर सकते हैं यह है उसके बाद यह भी image उसी तरह का है अगर यहाँ पर आप चाहते हैं आप देख रहे हैं यहाँ पर यह symbol बना हुआ है यहाँ पर अगर image change करना है तो आप image double click करेंगे यह symbol में जाएगा और यह symbol page में अगर आप आ गये तो return to instant किजेगा तो यहाँ पर आ जाएगे और नहीं तो आपको profile इस page पर आप इस पर जाना होगे और यहां पर आप चाहरे हैं कि image कोई change कर दूं तो यहाँ पर image आप पेस्ट कर सकते हैं इसके उपर जैसे कि यह image हमें रखना है और इस image के अंदर जा करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है तो आप देखेंगे image यहां change हो गया है तो यह सारे चीज़े हैं जो basic चीज़े हैं और यहां से color आपको change करना है color कर लें और यह automatic color change हो जाएंगे इसको undo करेंगे तो undo हो जाएगा और इसके बाद यह सारे के सारे वैसे ही टूल्स हैं आपको अगर इसके अंदर photo change करना है आप देख रहे हैं यह symbol बना हुआ है और इसके बारे में मैं आपको नए tutorials में बताओंगा कि कैसे symbol यूज़ किया जाता है तो इसके example पर मैं आपको बताऊंगा ऐसे यहां पर फोटो चेंज करना है तो यह अलग-अलग है और इस सिंबल है सिंबल स्केज का बहुत ही यूज़फूल एक प्रोसेस है जिसमें कि आप यूज़ कर सकते हैं और यहां पर क्लिक करने के बाद अगर आपको पोटो चेंज करना है तो यहां से आप चेंज किजिए शिदा चेंज हो जाएगा और इसके अंदर भी आपको चेंज करना है यहां भी चेंज करना है तो चूच किजिए और यहां से चेंज कर सकते हैं इस तरह से तो यह वर्क इस तरह से करता है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि यह बेसिक चीजे आपको समझ में आगया होगा कि किस तरह से यह वर्क करता है अगर आपको यह shadow add करना है तो आप shadow यहाँ पे click किजिए photos पे और यहाँ पे shadow भी add कर सकते हैं और दूसरी बात की यहाँ पे जो है आप चाहते हैं कि mathematical formula support करता है यहाँ पे अगर multiply कर देते हैं multiply का symbol अगर देते हैं और two press करते हैं आप two ऐसे करते हैं मतलब पूरा math का formula यहाँ पे apply कर सकते हैं अगर इसका size में minus 20 आपको reduce करना है तो कर सकते हैं इसको और उसके बाद यहाँ पे आप center कर देजिए इस तरह से यह use होता है photos के लिए मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे photos अगर नहीं है या आप इस photos को नहीं चाहते हैं तो यहाँ से आप photos को delete भी कर सकते हैं और delete करने के बाद नए photo इसको off करना है तो off कर लें इसके अंदर जो है से आपको fill color जाएए और यहाँ से आप photos यहाँ से ले सकते हैं जो भी photos यहाँ पे तो इस तरह से tiles में आ रहा है क्यांकि फोटो छोटा है state में fit हो जाएगा और fit में इस तरह से होगा और fill में आपको fill कर देगा ऐसे तो इस तरह से यह work करता है और यहां पे जो भी एक symbol बना हुआ है और symbol के जरीए यहां पे work करना है अगर इसका नाम change करना है तो यहां पे आप cash out है यह सारे के सारे Adobe में feature नहीं है जो कि इसमें है यहां पे आपको cash out के जगा पे my photos लिखना है तो आप photos लिख सकते हैं तो देखिए यहां पर My Photo हो गया और यहां पर आपको friends के जगा लिखना है college तो आप college लीख सकते हैं तो दोस्तों उमीद करता हूं कि यह जो basic चीजे हैं वह आपको समझ में आ गया होगा कि की सतरह से यह work करता है और यहां पर जो भी है आप जो भी समझ में नहीं आ रहा होगा तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करेंगे मैं आपको रिफलाई करने का कोसिस करूंगा थैंक यू